आज हम सबसे पहले जानेंगे कि Kitty क्या होती है। Kitty मोस्टली ज्वेलर्स लोग यूज़ करते हैं। जो उनके कस्टमर्स होते हैं, वो उन्हीं कस्टमर्स में से Kitty डलवाते हैं या कुछ नए ज्वाइन कर सकते हैं उसके लिए। उनके खुद के कस्टमर्स या नए कस्टमर्स मेंबर्स बनते हैं Kitty के। इसमें उनके मेंबर्स हर महीने कुछ रुपए देते हैं एक किस्त के तौर पे, और जैसे ही वो किस्त कंप्लीट हो जाती है तो उनके बदले वो उन कस्टमर्स को jewellery प्रोवाइड करवाते हैं। इससे कस्टमर्स को jewellery मिल जाती है किस्तों में एक तरह से, क्योंकि jewellery कॉस्टली होती है तो इसलिए वन टाइम इन्वेस्टमेंट ना करके वो किस्तों में कस्टमर्स परचेज करते हैं ज्वेलर्स से। और ज्वेलर्स अपनी jewellery को प्रमोट करने के लिए Kitty ऑर्गेनाइज करते हैं। तो आइए देखते हैं इसकी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन। मार्ग सॉफ्टवेयर में Kitty या गिरवी मैनेज करने के लिए क्या प्रोसेस है, ये देखते हैं। इसका पहले मैं आपको Kitty, गिरवी और कमेटी का डिफरेंस बताना चाहूँगा। जैसे आप जो चार्ट सामने देख रहे हैं, इसके अंदर वो तीनों Kitty, कमेटी और गिरवी के कंपैरिजन के लिए जो बेस है वो क्या है, जैसे मेंबर वाइज। अगर मेंबर वाइज बात करें तो Kitty में अनलिमिटेड मेंबर हो सकते हैं, जिसमें 100, 200, 1000, 500 जितना भी हो सकते हैं मेंबर्स हो सकते हैं। और कमेटी के अंदर लिमिटेड मेंबर्स होते हैं, तो जितने मेंबर्स होंगे उतने ही मंथ के लिए वो कमेटी चलेगी। गिरवी में अनलिमिटेड कस्टमर हो सकते हैं, कोई भी गिरवी रखवा सकता है, तो उसमें कोई लिमिट नहीं होती है। दूसरा, ईएमआई के बेस पर, ईएमआई Kitty के अंदर फिक्स्ड होती है। हर एक मेंबर्स को एक फिक्स्ड अमाउंट ईएमआई का देना होता है। कमेटी के अंदर अनफिक्स्ड होती है, क्योंकि वो हर महीने कुछ ना कुछ उसमें चेंज हो जाता है एज पर इंटरेस्ट। और गिरवी के अंदर फिक्स्ड होता है, जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट गिरवी लगाया होता है ज्वेलर्स ने, उसके हिसाब से उसका अमाउंट फिक्स्ड रहता है। तीसरा टर्म, इसके अंदर जो टर्म रहती है, टाइम रहता है, वो फिक्स्ड रहता है Kitty के अंदर, और कमेटी के अंदर भी फिक्स्ड रहता है, क्योंकि जितने मेंबर्स होते हैं उतने ही मंथ के लिए वो चलेगा, इसलिए फिक्स्ड है। और गिरवी के लिए अनफिक्स्ड टर्म है, क्योंकि हो सकता है कि जितने टाइम पीरियड के लिए कस्टमर ने बोला था वो उससे ज़्यादा भी टाइम ले सकता है, इसलिए यहाँ पे टर्म अनफिक्स्ड है। रिटर्न में jewellery मिलती है Kitty के अंदर। इसमें लोग जैसे ही ईएमआई कंप्लीट हो जाती है तो उसमें वो उनको jewellery प्रोवाइड कर दी जाती है। दूसरा, कमेटी के अंदर इनको मनी बैक मिलता है और इंटरेस्ट का प्रॉफिट यहाँ पे होता है। तीसरा, गिरवी के अंदर इनको पेमेंट वापस मिलती है।
ज्वेलर्स को, और उनके बदले उनको वापस अपनी जो jewellery गिरवी रखी थी वो वापस मिल जाती है। एडिशनली देखा जाए तो Kitty के अंदर लकी ड्रॉ सिस्टम चलता है, जिसके अंदर हर मेंबर्स को हर महीने एक ड्रॉ में हिस्सा लेके और अगर उसका उसमें नाम आता है तो वो आगे किस्त देना बंद कर देता है। तो इसमें एडिशनल में ड्रॉ सिस्टम बोलते हैं, इसमें ड्रॉ सिस्टम चलता है। दूसरा, कमेटी के अंदर कुछ गिफ्ट्स दे दिए जाते हैं सभी मेंबर्स को जो उसमें हिस्सा लेते हैं, और इसमें कुछ नहीं है ऑप्शन। तीसरा, छठा ऑप्शन है ट्रेड, कि Kitty जो है वो ज्वेलर्स लोग करते हैं ज़्यादातर। कमेटी जो है कोई भी ट्रेड पर्सन जो इसमें इसको स्टार्ट कर सकता है, डाल सकते हैं कमेटी। और मनी लेंडिंग जो गिरवी है वो एक आ, कोई भी कर सकता है। इसमें कुछ ज्वेलर्स भी होते हैं जो गिरवी रखवाते हैं, या जो कई लोग मॉर्गेज का जो वर्क करते हैं, तो इस तरह इस तरह से इसमें कोई भी ये बिजनेस कर सकता है। तो इस तरीके से जो है ये इसका कंपैरिजन चार्ट है समझने के लिए। अब हम आगे जो है इसको Kitty का प्रोसेस देखते हैं कि वो किस तरह से मैनेज होता है। आइए सबसे पहले देखते हैं कि Kitty को कहाँ से ऑन किया जा सकता है सॉफ्टवेयर के अंदर। हम लोग सबसे पहले मास्टर के अंदर marg setup, control room, search in all के अंदर Kitty सर्च करेंगे। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आता है kitty committee chit fund yes और नो। यहाँ पे इस ऑप्शन को आपने येस करना है और इस एंट्री इसको सेव करके आप बाहर आएंगे तो ट्रांजैक्शन के अंदर यहाँ पर Kitty सामने आएगा। इसको क्लिक करेंगे तो आपके सामने Kitty के ऑप्शंस ओपन होते हैं। उसमें सबसे पहला ऑप्शन है Kitty ग्रुप। सबसे पहले ज्वेलर्स Kitty ग्रुप बनाएंगे, जैसे उनका कोई भी एक Kitty ग्रुप हो सकता है। सबसे पहले ऐड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर Kitty का नाम आपने लिखना है, जैसे Dhanlaxmi kitty. Kitty amount, kitty amount जो मेंबर्स होंगे वो कितने महीने के लिए पे करेंगे। जैसे पर मंथ उन्होंने पे करना है टू थाउजेंड रुपीज़ और उन्होंने बारह महीने के लिए पे करना है, तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़, चौबीस हज़ार रुपये अमाउंट आएगा। ये है कि ये है आपका Kitty अमाउंट। इसके बाद स्टार्ट डेट, जैसे हम स्टार्ट करते हैं एक अक्टूबर, सॉरी कितना हो गया, <laughs> एक अगस्त। जैसे स्टार्ट डेट है एक अगस्त, एक अगस्त 2016। इसके बाद टोटल मंथ ऑफ Kitty बारह महीने।
जैसे आप ये डालते हैं तो एंड डेट और ईएमआई ऑटोमेटिकली यहाँ पर आपको शो होती है। इसके बाद पेमेंट डेट, अगर Kitty की पेमेंट डेट फिक्स होती है तो आप यहाँ पे वो डेट डालेंगे, जैसे फिफ्थ डेट या फर्स्ट को स्टार्ट हुई है तो फर्स्ट डेट वन, फर्स्ट डेट आप डाल सकते हैं। या दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि आप ड्रॉ वीक डाल सकते हैं, यानी फर्स्ट वीक के फर्स्ट मंडे को या संडे को, ऐसे करके। इसके लिए ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे फर्स्ट वीक के मंडे को पेमेंट जानी है तो इस तरीके से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप डेट सेलेक्ट कर सकते हैं वन। इस तरीके से आप यहाँ पे एंट्री करेंगे। अब jewellery दो तरह, jewellery Kitty दो तरीके से हो सकती है। यहाँ पे वो Kitty टाइप में डालेंगे। एक तो होता है रेगुलर, रेगुलर में मेंबर बारह महीने के लिए पे करेगा रेगुलर, और उसमें ड्रॉ सिस्टम नहीं होता है। दूसरा jewellery ईएमआई के अंदर ड्रॉ सिस्टम होता है, जिसमें हर महीने ड्रॉ निकलता है और अगर किसी का ड्रॉ निकलता है तो उसके एक्सचेंज में वो jewellery एक्सचेंज एडजस्ट हो सकती है, तो वो आगे किस्तें देना बंद कर देता है। इस तरीके से यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, जैसे रेगुलर, ये एंट्री को हमने सेव किया। इसके बाद लेजर मास्टर, अब हम लेजर मास्टर बनाएंगे। अब इन्हें सभी मेंबर्स के नाम यहाँ पे डालेंगे, जैसे कि लेजर मास्टर के अंदर ऐड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नेम पूछता है सबसे पहले, जैसे हमने यहाँ पे डाला योगेश। उसके बाद कोड जो कि ऑटोमेटिकली कंप्यूटर द्वारा जनरेट होता है। इसके बाद Kitty ग्रुप, जैसे यहाँ पे महालक्ष्मी और धनलक्ष्मी दो तरह की Kitty हमने रन कर रहे हैं तो वहाँ पे हमने सेलेक्ट किया धनलक्ष्मी Kitty. इसके बाद लकी नंबर यहाँ पे डाला, जैसे डी सेवेंटी एट, इस तरीके से हमने इसका लकी नंबर डाला। बाकी डिटेल्स हम यहाँ पे डाल सकते हैं, जैसे राजेंद्र नगर दिल्ली। इसके बाद लैंडलाइन नंबर या उनका कोई मोबाइल नंबर यहाँ पे पुट किया जा सकता है। डेट ऑफ बर्थ और एनिवर्सरी डेट पुट की जा सकती है। इसके बाद रेफर्ड बाई, रेफर्ड बाई यानी ये मेंबर हमारे किस मेंबर्स के थ्रू यहाँ पे हम ज्वाइन किया है, तो उनका नाम हम यहाँ पे डालेंगे। तो इसमें जो एग्जिस्टिंग मेंबर्स होते हैं उनके नाम यहाँ पे शो होते हैं, तो आप वहाँ पे किसी का भी नाम सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे रविंद्र कुमार। ओपनिंग, अगर कोई मेंबर बीच में ज्वाइन करता है, जैसे दो महीने जा चुके हैं, तो अगर दो महीने की जो ईएमआई है वो यहाँ पे डाल के हम इस कस्टमर को ओपनिंग कर सकते हैं। जैसे दो हज़ार रुपये हमारी हर महीने की किस्त है, तो चार हज़ार रुपये से हम यहाँ पे ओपनिंग करके उनके नेक्स्ट तीसरे महीने की Kitty की ट्रांजेक्शन हम कर सकते हैं।
नेक्स्ट ऑप्शन है स्टॉप डेट। ये तब होता है जब कोई मेंबर्स का ड्रॉ निकलता है और वो आगे किस्तें देना बंद कर देता है, तब यहाँ पे हम उसकी ड्रॉ सिस्टम वो रिसिप्ट बंद करने के लिए, पेमेंट बंद करने के लिए हम यहाँ पे उसकी स्टॉप डेट डाल सकते हैं। तो इसका इफेक्ट क्या होता है कि उनका Kitty रिपोर्ट में, ड्रॉ रिपोर्ट में उनका नाम वहाँ पे शो होता है। इस तरीके से एंट्री करेंगे। यहाँ पे मेंबर्स की फ़ोटोग्राफ भी आप अटैच कर सकते हैं डॉक्यूमेंट पे क्लिक करके, या उनका कोई आइडेंटिटी आप यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। जैसे मैंने ये क्लिक किया तो इस तरीके से मैं ये सिलेक्ट कर सकता हूँ और सेव कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आप सभी मेंबर्स को प्रिंट लेजर कार्ड भी प्रिंट करके दे सकते हैं, आप उनका मेंबरशिप कार्ड भी प्रिंट करके दे सकते हैं। इस तरीके से जैसे ही आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे व्यू या प्रिंट आप कर सकते हैं। सभी मेंबर्स के नाम लेजर मास्टर में क्रिएट करने के बाद हम लोग ट्रांजैक्शन पे आते हैं। उसका हम ये Kitty एमआई एंट्री के थ्रू हम ये ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले Kitty नाम आता है। यहाँ पे जो जो Kitty हमारे पास रन कर रही हैं वो सब हम लोग देख पा रहे हैं, जैसे धनलक्ष्मी Kitty और महालक्ष्मी Kitty. जैसे हमने सेलेक्ट किया धनलक्ष्मी Kitty, इसके बाद मेंबर्स का नाम यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे, जैसे संगीता। एंटर करते हुए अगर मेंबर्स को हम नहीं देख पा रहे हैं उनके नाम से, तो हम यहाँ पे इस पे इस ऑप्शन पे क्लिक करके हम लोग यहाँ पर भी सर्च कर सकते हैं उनके बाय नेम, बाय कोड या मोबाइल नंबर या लकी नंबर से। तो इस तरीके से हम उस पर डबल क्लिक करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे शो हो जाएगा उनका नाम। इसके बाद ऐड पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली उनका रिसीट नंबर, करंट डेट और पर्टिकुलर्स में रिमार्क, यानी उनका रिमार्क हम यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे उनकी फर्स्ट ईएमआई है तो हम यहाँ पे डाल सकते हैं कि फर्स्ट Kitty. ये डालने के बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे हम अब सेव पे क्लिक करेंगे तो ये हम इसका प्रिंट निकाल सकते हैं रिसीट का, जो हमने उनसे पेमेंट लिया है। तो इस तरीके से उनकी रसीद यहाँ पे शो होती है कि हमने उनसे कितनी पेमेंट ली है, दो हज़ार रुपये, और फर्स्ट Kitty यहाँ पे हमने उनकी ले रहे हैं इंस्टॉलमेंट नंबर वन। और अगर उनकी कोई ड्यू होती है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पेंडिंग इंस्टॉलमेंट में आपका शो होगा। इस तरीके से आप उनकी, उनसे पेमेंट ले सकते हैं सभी मेंबर्स की हर महीने।
इसके बाद Kitty ग्रुप लिस्ट में जैसे हम रिपोर्ट में जाते हैं तो यहाँ पे ऑल जो Kitty रन कर रही हैं उस ज्वेलर्स के पास में उनकी रिपोर्ट ये यहाँ पे दिखाएगा आपको। जैसे महालक्ष्मी Kitty कितने अमाउंट की है, कब स्टार्ट हुई थी, कब एंड होगी, ईएमआई कितने की है, पेमेंट डेट कब है, ड्रॉ डेट कब है और Kitty टाइप कौन सी है, तो ये रिपोर्ट आपको मिलती है। इसके बाद मेंबर लेजर वाइज आप रिपोर्ट देख सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको लेजर वाइज या Kitty वाइज आप रिपोर्ट चेक कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे लेजर वाइज रिपोर्ट चेक कर रहे हैं तो हमने इसको व्यू या एक्सेल में भी आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं इन रिपोर्ट्स को। जैसे हमने संगीता की रिपोर्ट चेक करनी है तो एंटर करते हुए हम यहाँ पे देखेंगे कि संगीता की रिपोर्ट यहाँ पे आ गई है। उन्होंने धनलक्ष्मी Kitty के वो मेंबर्स हैं और उनका ओपनिंग अमाउंट कुछ नहीं था, उनकी फर्स्ट Kitty टू थाउजेंड रुपीज़ की जा चुकी है, जो कि उनको अभी बाईस हज़ार रुपये बैलेंस है। तो टोटल उन, उनको ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ देना था। इस तरीके से हम लेजर वाइज और Kitty वाइज दोनों तरह की रिपोर्ट्स हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि Kitty किसी एक Kitty के कितने मेंबर्स पेमेंट कर चुके हैं और कितने मेंबर्स बाकी हैं, वो रिपोर्ट आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके बाद ये कंसोलिडेटेड रिपोर्ट आती है। इंडिविजुअल रिपोर्ट के बाद ये कंसोलिडेटेड रिपोर्ट है। यहाँ पे आप सेलेक्ट करके Kitty वाइज रिपोर्ट चेक कर सकते हैं। जैसे धनलक्ष्मी Kitty है, धनलक्ष्मी Kitty के अंदर जो जितने भी मेंबर्स होंगे उनके नाम, उनके लकी नंबर, एड्रेस के साथ में, मोबाइल नंबर के साथ में, और उन्होंने कितनी पेमेंट की है और कितनी पेंडिंग है, ये रिपोर्ट आपके सामने मिलती है। इसके बाद पेड रिपोर्ट अलग से दी हुई है। आप अगर ये चेक करना चाहते हैं कि कितने मेंबर्स की पेमेंट आ चुकी है, चाहे वो सभी Kitty की देखना चाहें या एक Kitty का देखना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे सिलेक्शन के थ्रू चेक कर सकते हैं। डेट फ्रॉम में डालेंगे, यानी जब से वो Kitty स्टार्ट हुई है तब से लेकर आज तक की रिपोर्ट में आ, Kitty वाइज आप सिलेक्ट करेंगे, जैसे धनलक्ष्मी Kitty, तो यहाँ पे आपको आएगा उनका नाम और जिनकी रिसीप्ट, जिनकी पेमेंट आ चुकी है उनका यहाँ पे शो होगा नाम, और जिनके नहीं आई है तो उनका वहाँ पे शो नहीं होगा। तो ये पेड रिपोर्ट है। दूसरा क्या है, अनपेड रिपोर्ट है। इसी तरीके से जिनकी पेमेंट नहीं आई है तो आप यहाँ पे डेट अप टू, यानी आज तक जिन जिन Kitty में पेमेंट नहीं आई है मेंबर्स की, वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जैसे मैं ये व्यू करता हूँ तो धनलक्ष्मी Kitty का हम चेक करेंगे तो जिनकी पेमेंट नहीं आई है तो वो यहाँ पे आपको शो होंगे। जैसे आप ये रिपोर्ट में देख पा रहे हैं कि संगीता की Kitty एक हाई है, तो ये Kitty धनलक्ष्मी Kitty के अंडर में मेंबर्स हैं। तो धनलक्ष्मी Kitty हमारी स्टार्ट हुई थी वो एक अगस्त को स्टार्ट हुई थी, तो एक महीने की उनकी Kitty यहाँ पे आ चुकी है, जो कि अभी सितंबर की रिपोर्ट आप देख रहे हैं सात नौ तक।
तो उनकी एक Kitty बाकी है, तो यहाँ पे उनकी एक Kitty सामने आ रही है दो हज़ार रुपये। जबकि योगेश जी की Kitty अभी तक नहीं आई है तो उनकी दोनों Kitty यहाँ पे शो हो रही हैं, यानी दो हज़ार रुपये और एक दो हज़ार रुपये आठवें और नौवें महीने की। तो इस तरीके से आपके पास ये भी पता चलता है कि आपको टोटल कितना पेमेंट अभी मेंबर से लेना है। इसके बाद Kitty ड्रॉ रिपोर्ट आती है, जिसमें जो मेंबर्स का ड्रॉ निकल चुका है उनकी रिपोर्ट आप इसमें चेक कर सकते हैं Kitty ड्रॉ रिपोर्ट के अंदर। यहाँ पे डेट रेंज डाल के आप चेक कर सकते हैं कि कौन कौन से मेंबर्स हमारे ड्रॉ, किस किन मेंबर्स का ड्रॉ निकल चुका है। उसके बाद ये यूटिलिटी का एक ऑप्शन है, जैसे कुछ ज्वेलर्स बोलते हैं कि उनको उनकी रिसीट जो प्रिंट करके देनी है, उनको फर्म का नाम एड्रेस प्रिंट करके नहीं देना, तो उनके लिए यहाँ पे अनटिक आप कर सकते हैं। दूसरा एसएमएस सेटअप का एक ऑप्शन है। इसके लिए आ, हमारे कुछ फिक्स्ड एसएमएस हैं, जैसे लेजर ओपनिंग, जैसे मेंबर कोई ज्वाइन करता है तो आप उनको वेलकम एसएमएस भेज सकते हैं। दूसरा पेमेंट रिसीव्ड एसएमएस, जिन मेंबर्स की पेमेंट रिसीव्ड होती है तो आप उनको थैंक्स एसएमएस भेज सकते हैं। तीसरा इन्फॉर्म ड्रॉ एसएमएस, जब किसी मेंबर्स का कोई ड्रॉ निकलता है तो उनकी इंफॉर्मेशन आप सभी मेंबर्स को भेज सकते हैं या उस मेंबर्स को भेज सकते हैं, इसके लिए एसएमएस। तीसरा चौथा इन्फॉर्म स्टॉप Kitty, अगर किसी मेंबर्स की Kitty स्टॉप हो जाती है तो आप उसको एसएमएस भेज सकते हैं। पांचवा uninform unpaid payment, inform unpaid payments, जब किसी की पेमेंट रिसीव नहीं होती तो आप उनको बता सकते हैं कि उनकी पेमेंट रिसीव नहीं हुई है, उसके लिए आप एसएमएस भेज सकते हैं। तो कुछ हम आ, मैं आपको सैंपल में आपको शो करता हूँ कि किस तरीके से हम वो ये कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे आप एडिट करके आपको यहाँ पे टेक्स्ट लिखना होता है और उस ऑप्शन पे आपको टिक करना होता है जिस ऑप्शन के लिए आप, आपने वो टेक्स्ट लिखा है। तो ये सेव करने के बाद जैसे SMS to unpaid payments आपको भेजना है तो इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे अनपेड पेमेंट अप टू यानी 7 सितंबर 2016 तक किन लोगों की आ, Kitty नहीं आई है, किन लोगों की ईएमआई नहीं आई है, आप उस Kitty पर क्लिक करेंगे और शो बटन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने उन सभी मेंबर्स की लिस्ट आती है जिन मेंबर्स ने उस Kitty की पेमेंट नहीं दी है। तो उन मेंबर्स को आप सिलेक्ट कर सकते हैं या सिलेक्ट ऑल कर सकते हैं अगर आपने सभी अपने मेंबर्स को सेम टेक्स्ट भेजना है तो। ये सिलेक्ट करने के बाद सेंड एसएमएस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो जो आपने टेक्स्ट टाइप किया था वो टेक्स्ट उन सभी मेंबर्स को सेंड हो जाएगा। मैसेज सेंड सक्सेसफुली, इस तरीके से आपका मैसेज यहाँ पे रिपोर्ट मिलती है, सेंडिंग की रिपोर्ट।
उसके बाद ledger import and export facility available है। जिन ज्वेलर्स के पास में कई तरह की Kitty चल रही हैं, कई Kitty चल रही हैं और उनका डेटा इसमें लेजर मास्टर में डालने के लिए उनको काफ़ी टाइम लगता है, तो उसके लिए ये फैसिलिटी ऑप्शन दिया हुआ है कि आप उनके लेजर्स, उनके मेंबर्स के नाम, उनके एड्रेस, फ़ोन नंबर, वो सभी डाटा आप Kitty सॉफ्टवेयर के अंदर इंपोर्ट भी कर सकते हैं। उसके लिए एक मैं सैंपल में आपको दिखाता हूँ, जैसे लेज़र आपको इंपोर्ट कैसे करना है। उसके लिए सबसे पहले आपको एक सैंपल लेज़र बनाने के बाद, जैसे महालक्ष्मी Kitty आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, include ledger have stop date पे आप अनटिक टिक कर सकते हैं, सिलेक्शन कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो एक्सेल की फाइल आप, जिस एक्सेल की फाइल से आपको डेटा इंपोर्ट करना है वो एक्सेल की फाइल आपको यहाँ पे क्रिएट करनी पड़ेगी। सबसे पहले एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे, सिलेक्ट पाथ करेंगे, यानी वहाँ वो आपको रिपोर्ट कहाँ पर चाहिए वो सिलेक्ट करेंगे, जैसे डेस्कटॉप, ये मैंने ओके किया। यहाँ पे शो लेजर्स, महालक्ष्मी Kitty के जितने भी लेजर्स होंगे यहाँ पे शो होंगे। जैसे कि हमने सैंपल में एक ऑप्शन लेजर बनाया हुआ है, वो यहाँ पे टिक है और यहाँ पे ओके करेंगे तो यहाँ पे एक फाइल एक्सपोर्ट हो चुकी है। उस फाइल को हम यहाँ पे चेक करेंगे, जैसे कि डेस्कटॉप के ऊपर Kitty इंपोर्ट एक्सपोर्ट फाइल, इसको जैसे हम क्लिक करके ओपन करेंगे यहाँ पर वो फाइल में डेटाबेस आप डाल सकते हैं या कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। Name, address, phone number, mobile, birthday, anniversary, opening, kitty name, ये सभी ऑप्शंस आप यहाँ पे डालने के बाद, ये डाटा आपने एक्सेल की शीट में डालने के बाद उसको इंपोर्ट किया जा सकता है। इस तरीके से हमारे Kitty के ऑप्शंस ख़त्म होते हैं। धन्यवाद।